जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का EXAM TIME पर। दोस्तों, हमारे द्वारा मुख्य परीक्षा प्रश्न पत्र दो और मुख्य परीक्षा प्रश्न पत्र तीन की टू द पॉइंट तीन नंबर की सीरीज चलाई जा रही है। इससे पहले हमने मुख्य परीक्षा प्रश्न पत्र दो के अंतर्गत संविधान के विशेषताएँ से संबंधित तीन नंबर के प्रश्न, संशोधन से संबंधित और इसकी विशेषताएँ तथा मौलिक ढांचे से संबंधित कौन-कौन से संभावित प्रश्न बन सकते हैं, साथ ही हमने उद्देशिका से संभावित कौन-कौन से संभावित प्रश्न बन सकते हैं इनकी चर्चा की थी। और आज हम इस वीडियो में मौलिक अधिकार और नीति निर्देशक सिद्धांतों से संबंधित कौन-कौन से तीन नंबर के संभावित प्रश्न बन सकते हैं उनकी चर्चा करने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए शुरुआत करते हैं पहले प्रश्न की। दोस्तों, प्रस्तावना की आलोचना। कल प्रस्तावना का एक प्रश्न बच गया था जो इम्पोर्टेंट है, ये पाँच नंबर में भी आ सकता है, तो आप उस हिसाब से इसको तैयार करके रखें। ठीक है, प्रस्तावना की आलोचना किस प्रकार, तो तीन पॉइंट टू, टू द पॉइंट लिख सकते हैं इसको। कानून न्यायालय में अप्रवर्तनीय है, अर्थात न्यायालय में इसका प्रवर्तनीय नहीं है, या इसके आधार पर हम न्याय वगैरह नहीं मांग सकते, है ना, तो ये न्यायालय में अप्रवर्तनीय है। दूसरी बात, इसका कोई कानूनी महत्व नहीं है। अगर प्रस्तावना में उल्लेखित जो शासन के लक्ष्य हैं उनकी प्राप्ति हो या ना हो, अगर नहीं होती है तो हम इसको लेकर कानून में नहीं जा सकते, याचिका दायर नहीं कर सकते, अर्थात प्रस्तावना का कोई कानूनी महत्व नहीं है। ठीक है, तीसरी, स्पष्टता की कमी। कुछ कुछ शब्द ऐसे हैं प्रस्तावना में जिनमें स्पष्टता का अभाव है ना, उसमें कुछ स्पष्टता की कमी है, तो तीन पॉइंट ऐसे हो सकते हैं तो प्रस्तावना की आलोचना को हमें लिख सकते हैं। ठीक है, अगले प्रश्न की बात करते हैं। अगला प्रश्न क्या है, मौलिक अधिकार की आवश्यकता क्यों। ये जो प्रश्न है ये भी पाँच नंबर या ग्यारह नंबर में देखने को मिल सकता है, तो आप उस हिसाब से इसको तैयार करके रखें। ठीक है दोस्तों, प्रश्न क्या है कि मौलिक अधिकारों की आवश्यकता क्यों है, तो क्यों होती है मौलिक अधिकारों की आवश्यकता? किसी भी नागरिक या किसी भी देश के चहुमुखी विकास के लिए ही मौलिक अधिकार आवश्यक होते हैं। अगर व्यक्ति को स्वतंत्रता नहीं मिलेगी तो वो अपना कार्य कैसे करेगा, है ना। तो मौलिक अधिकार की आवश्यकता क्यों, आप बहुत सारे पॉइंट होते हैं इसके, तो मैंने कुछ पॉइंट लिखे हैं, है ना, समझिए। भारत में व्याप्त कुरीतियों के उन्मूलन हेतु। अब भारत में पहले बहुत सारी कुरीतियाँ विद्यमान थी, जैसे जाति प्रथा, है ना, तो इनको ख़त्म करने के लिए आर्टिकल चौदह लेकर आए। तो ऐसे इन आप अगर, अगर आपको मौलिक अधिकार याद है तो आप उनको ध्यान में रखते हुए भी इनकी आवश्यकता को लिख सकते हैं, है ना, क्योंकि पुरानी कुरीतियाँ थी तो आर्टिकल सत्रह डाला गया कि अस्पृश्यता उन्मूलन करेगा राज्य, तो वही जो पुरानी कुरीतियाँ थी उनको हटाने के लिए, है ना, नागरिकों को चहुमुखी विकास हेतु। अब जब कोई व्यक्ति विकास तभी करेगा ना जब उसको स्वतंत्रताएं मिलेगी, तो इस, इस कारण चहुमुखी विकास हेतु भी मौलिक अधिकार की आवश्यकता है। तीसरा, अल्पसंख्यक को भय रहित वातावरण हेतु। अब मान लो कि भारत में कोई माइनॉरिटीज़ है, अल्पसंख्यक है, तो उन्हें कहीं ना कहीं ये भय रहेगा कि उन पर बहुसंख्यक दबाव बनाएंगे, है ना, तो इसके लिए भी मौलिक अधिकारों की आवश्यकता पड़ी और आर्टिकल उनतीस और तीस डाला गया संविधान में। ठीक है, अगले प्रश्न की बात करते हैं।
अगला प्रश्न क्या है, मौलिक अधिकार की विशेषताएं। अब समझिए वो क्या पूछ रहा है, मौलिक अधिकार की विशेषताएं। तो क्या क्या विशेषताएं हैं, मौलिक अधिकार नहीं बताना है विशेषताओं में, समझ रहे हो, मौलिक अधिकार नहीं बताना है, उसकी विशेषताएं बताना है। तो मौलिक अधिकार क्या क्या, मतलब उसकी विशेषताएं क्या क्या हो सकती है। न्यायालय में वाद योग्य है, मतलब मौलिक अधिकारों का हनन होता है तो अपन याचिका डाल सकते हैं न्यायालय में, ठीक है, तो ये न्यायालय में वाद्य योग्य हो गया। दूसरी बात, केवल विशेष परिस्थितियों में प्रतिबंध, और दो आर्टिकल ऐसे हैं दोस्तों 20 और 21 जिनका विशेष प्रति-, परिस्थितियों में भी प्रतिबंध नहीं होता है, ठीक है। तो केवल कुछ विशेष परिस्थितियों में ही अपने मौलिक अधिकारों पर प्रतिबंध लगता है, तो एक ये विशेषता हो गई। और इसमें नकारात्मक परिवर्तन नहीं किए जा सकते, अर्थात संसद द्वारा कोई भी कानून पारित किया जाए तो इसमें कोई नकारात्मक परिवर्तन नहीं होंगे। तो ये तीन विशेषताएं हो गई अपने संविधान के मौलिक अधिकारों से संबंधित, ठीक है। अगले प्रश्न की बात करते हैं, क्या है अगला प्रश्न, मौलिक अधिकार। ये आपको छः नंबर में भी देख, पाँच नंबर में, सॉरी, पाँच नंबर में देखने को मिल सकता है और आप इसको तीन नंबर में भी देखने को मिल सकता है। अगर तीन नंबर में आए तो अपने पास शब्द सीमा कम है, लाइन भी कम रहेगी, है ना। मुख्य परीक्षा 2020 को ध्यान में रखते हुए देखा जाए तो, तो आप इस प्रकार लिख सकते हैं इसको। देखिए मौलिक अधिकार लिखिए सबसे पहले, फिर संख्या लिखिए छः, है ना, छः प्रकार के मौलिक अधिकार है और इनके अनुच्छेद वर्णित कर दिया अपन ने। मुख्यतः अनु मौलिक अधिकारों का वर्णन अनुच्छेद 12 से 35 तक है, लेकिन ये जो छः आर्टिकल है इनका वर्णन अनुच्छेद 14 से 32 तक है, ठीक है। तो छः आर्टिकल अपन ऐसे लिख सकते हैं कि समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का, शोषण के विरुद्ध, धार्मिक स्वतंत्रता का, संस्कृति व शिक्षा का और संवैधानिक उपचारों का। तो इस प्रकार तीन लाइनों में पूरा उत्तर कवर हो जाएगा, है ना। तो यही प्रेजेंटेशन का एक अच्छा तरीका होता है। तो आप इस प्रकार इस उत्तर को लिखें अगर तीन नंबर में छः मौलिक अधिकार पूछ लिए जाते हैं तो, ठीक है। अगले प्रश्न की बात करते हैं। अगला प्रश्न क्या है, अनुच्छेद 15। तो अनुच्छेद 15 वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, पूछ, पूछा जा सकता है 2020 में। मुख्यतः वो इन पांच शब्द को पूछना चाह रहा है वो आपसे, है ना, कि आपको ये पांच शब्द याद है या नहीं है। तो अनुच्छेद 15 क्या बोलता है, राज्य किसी भी नागरिक से धर्म, जाति, मूलवंश, लिंग व जन्म स्थान के आधार पर विभेद नहीं करेगा। अर्थात राज्य है, यहाँ पर राज्य का अर्थ मतलब सरकार से ही है, तो सरकार किसी भी नागरिक से धर्म, जाति या मूलवंश या लिंग या जन्म स्थान के आधार पर कोई भी भेदभाव नहीं करेगी, ऐसा अनुच्छेद 15 कहता है, ठीक है। अगले प्रश्न की बात करते हैं। अगला प्रश्न क्या है, स्वतंत्रता का अधिकार, है ना। तो ये प्रश्न पिछले पेपर में भी पूछा गया प्रश्न है, स्वतंत्रता का अधिकार 3 नंबर में पूछा गया है। तो आप देखिए स्वतंत्रता का अधिकार इस प्रकार लिख सकते हैं अपन, अनुच्छेद 21(1 के तहत छह प्रकार की स्वतंत्रताओं का वर्णन है। अनुच्छेद उन्नीस, उन्नीस में स्वतंत्रताओं का वर्णन है, इसके अंतर्गत अनुच्छेद 19(1 के तहत छह प्रकार की स्वतंत्रताओं का वर्णन है, है ना। अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, सम्मेलन की स्वतंत्रता, संघ बनाने की स्वतंत्रता, भारत में भ्रमण करने की स्वतंत्रता, भारत में निवास करने की स्वतंत्रता और आजीविका की स्वतंत्रता। तो आप इस प्रकार लिख सकते हो। अगले प्रश्न की बात करते हैं।
अनुच्छेद इक्कीस है, अब ये काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, है ना। तो आप इसको ऐसे लिख सकते हो टू द पॉइंट। कैसे लिखेंगे इसको? छः से चौदह वर्ष के बच्चों को अनिवार्य शिक्षा का अधिकार, है ना, एक ये पॉइंट हो जाएगा। दूसरा, इसको कब जोड़ा गया? तो छियासीवें संविधान संशोधन द्वारा, है ना, 2002 में जोड़ा गया। तीसरा, इसे साकार करने हेतु आर टी एक्ट 2009 लाया गया। तो अपन ने तीनों चीज़ें बता दी है ना, कि क्या है, कब जोड़ा गया और इसके लिए क्या प्रयास है, है ना। तो एक अच्छा उत्तर है, इसके अच्छे उत्तर की एक विशेषता होती है कि आप विविधता में उत्तर को लिखें, ठीक है। अगले प्रश्न की बात करते हैं। अगला प्रश्न, नीति निर्देशक तत्व की विशेषताएं, है ना। यहाँ पुनः मैं बताना चाहूँगा कि विशेषताएं हैं, अ-, अगर विशेषताएं पूछी जाती है तो आप आर्टिकल ना लिखें, है ना, कि आप बताने लग गए कि इस आर्टिकल में ये वर्णन दिया गया है, इस आर्टिकल में ये वर्णन दिया गया है, है ना, ऐसा नहीं। विशेषताएं पूछी गई है मतलब उनमें क्या-क्या है, वो न्यायालय में प्रवर्तनीय है या नहीं है, है ना, वो किस काम के हैं, है ना, ये चीज़ें पूछ रहे हैं अगर विशेषताएं पूछी जा रही है तो। तो नीति, नीति निर्देशक तत्व की विशेषताओं में क्या हो जाएगा? पहला, ये न्यायालय में अप्रवर्तनीय है, अर्थात न्यायालय में इनको लेकर चुनौती नहीं दी जा सकती, है ना। अगर आपको सामाजिक आर्थिक न्याय प्राप्त नहीं हो रहा है तो आप इस, इसको लेकर चुनौती नहीं दे, दी जा सकती न्यायालय में, ठीक है। ऐसा अनुच्छेद सैंतीस में लिखा हुआ भी है कि न्यायालय में अप्रवर्तनीय होंगे, ठीक है। नीति निर्माण के लक्ष्य, अब ये नीति निर्माण के लक्ष्य है ना, निःशुल्क एवं विधिक अधिकार होगा, अनुच्छेद उनचालीस ये बोलता है ना। मतलब ये नीति निर्माण के लक्ष्य मतलब कि अपन भविष्य में किस अगर नीति बनाएंगे तो इन लक्ष्यों को ध्यान में रखकर ही बनाएंगे, है ना। तो ये नीति निर्माण के लक्ष्य हैं। फिर तीसरा, इनमें समाजवाद और गांधीवाद का प्रभाव है। तो इसमें समाजवाद देखा जा सकता है कि संसाधनों पर, अ, सामा-, सार्वजनिक नियंत्रण होगा, धन का हितकारी संकेंद्रण नहीं होगा, है ना। तो ये समाजवाद के विशेष और गांधीवाद के कुछ तत्व देखे जा सकते हैं, जैसे ग्राम पंचायतों का गठन है, कुटीर लघु, कुटीर एवं लघु उद्योगों की स्थापना है, है ना। तो ये तीनों पॉइंट लिखोगे आप तो चलेगा, है ना, अच्छा उत्तर रहेगा। और आप ये प्रश्न भी ग्यारह या पाँच नंबर में पूछा जा सकता है, ठीक है। अगले प्रश्न की बात करते हैं। अगला प्रश्न है नीति निर्देशक तत्वों में गांधीवादी तत्व, है ना। तो अब वो सीधे से पूछ रहे हैं कि गांधीवादी तत्व कौन-कौन से, तो आप इस प्रकार लिखें इसको और अनुच्छेद का वर्णन करोगे तो उत्तर काफ़ी प्रभावशाली होगा। कोशिश करें अगर आपको अनुच्छेद याद है तो आप उनका ब्रैकेट में वर्णन करें, इससे एक सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा आपकी कॉपी पर, ठीक है। ग्राम पंचायतों का गठन पहली बात है ना, क्योंकि ये गांधी जी का ही सपना था, तो ये गांधीवादी तत्व हो गए। पहली बात ग्राम पंचायतों का गठन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये प्रीलिम्स में भी पूछा जाता है ये प्रश्न। दूसरा, कुटीर उद्योगों को प्रोत्साहन, अनुच्छेद 43 में इसका वर्णन दिया गया। कृषि और पशुपालन का संगठन अनुच्छेद 48 में दिया गया। तो ये गांधीवादी तत्व हो गए। आप नीति निर्देशक सिद्धांतों को तीन आधार पर बांट सकते हैं, समाजवाद, गांधीवाद और आर्थिक विचार। इस, इस प्रकार से बांटोगे तो वो 11 नंबर का भी एक महत्वपूर्ण प्रश्न बनेगा। नीति निर्देशक सिद्धांत से प्रश्न उठने की काफ़ी संभावना रहेगी, है ना। तो आप इसको 5 नंबर में भी तैयार कर लें। अगले प्रश्न की बात करते हैं।
संविधान की आत्मा, है ना। तो ये प्रश्न इसलिए पूछा जाएगा कि संविधान की आत्मा किसे कहा जाता है, क्योंकि कहीं कहीं इसमें असमंजस भी रहता है। तो डॉक्टर अंबेडकर के अनुसार, है ना, अपन ये देख लेते हैं, डॉक्टर अंबेडकर ने अनुच्छेद बत्तीस को मौल, डॉक्टर अनुच्छेद ने, डॉक्टर अंबेडकर ने, सॉरी, डॉक्टर अंबेडकर ने अनुच्छेद बत्तीस को मौलिक अधिकारों को लागू करने की गारंटी प्रदान करता है। माने जो अनुच्छेद बत्तीस है उसके तहत पांच तरह की रीट जारी की जाती है। अगर किसी भी व्यक्ति या नागरिक का मौलिक अधिकारों का हनन होता है तो उन्हीं के तहत सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट, है ना, रीट जारी करता है। तो जो अनुच्छेद बत्तीस है वो मौलिक अधिकारों को लागू करने की गारंटी प्रदान करता है, अर्थात अगर किसी मौलिक अधिकारों का हनन होता है तो अनुच्छेद बत्तीस ही है जिसके माध्यम से मौलिक अधिकारों की रक्षा की जा सकती है, है ना। तो अपन ने पहली बात क्या बता दी कि अनुच्छेद बत्तीस मौलिक अधिकारों को लागू करने की गारंटी प्रदान करता है। दूसरा, इसीलिए डॉक्टर अंबेडकर ने इसे संविधान की आत्मा कहा है या आत्मा की संज्ञा दी है। इस प्रकार आप इस प्रश्न को डील करेंगे तो उत्तर अच्छा रहेगा। दोस्तों आज के जो वीडियो है हमने इसमें, इस लेक्चर में हमने प्रस्तावना और इससे संबंधित मौलिक अधिकार और नीति निर्देशक सिद्धांतों से संबंधित कौन-कौन से संभावित प्रश्न बन सकते हैं इनकी चर्चा की।